नमस्कार MP न्यूस कास्ट में आपका स्वागत है मैं हुआ आपके साथ दीप्टी भट्टागर आए शुवात करते हैं धन्भर के कुछ खास खबरों के साथ यूक्रेन से रेस्क्यू कर कटनी भेजा गया सुनिधी को यूक्रेन में युद्ध के कारण अस्त ब्यस्त हुए हालातों के बीच फंसी कटनी निवासी सुनिधी सिंगह अपने परिजनों को बताया रहा कि घर वापस आने के लिए नहीं हो रहे इंतजां कटनी में सुनिधी की माने इस्थानी इस्तर पर पूर्ब मंत्री संजय पाठक से मिलकर अपनी बेटी को बचाने के लिए सलामत घर वापस लाने की लगाई रही गुहार जिसके बाद पूर्व मंत्री विजय रागहोगड विधायक संजय पाठक इस्थानी सांसत बीडी वा प्रदेश मुख मंत्री से बात कर तमाम जानकारी उपलब्ध करवाई रहे उसके बाद प्रदेश सरकार वा खजुराहो कटनी सांसत बीडी सर्मा के अथक प्रयास का रहा नतीजा कि आज युक्रेन में रहकर मेडिकल की पढ़ाई MBBS सुनिधी सिंग आज सकुसल कटनी वापस आ सकी है सुनिधी ने बताया कि युक्रेन के हालात बहुत खराब हैं और बड़ी जद्दु जहत के बीच संघर्स करते हुए रोमानिया के सरहत के रास्ते भारत सरकार के सहयोग से अपने वतन भारत आ सकी है और भारत सरकार का आभार वेक्त करती हूँ जवलपूर एरपोर्ट से कटनी कलेक्टेट तक सुरक्षित लाने का जिम्मा कटनी कलेक्टर प्रियंक मिस्तरा ने नायब तहसिलदार राजिव मिस्तरा को सौपा रहा जो जावर्पूर में सुनिधी की आगवानी कट अपने साथ कटनी लेकर आई और कटनी कलेक्टर प्रियंक मिस्रा ने सुनिधी से भेट कर उसका स्वागत किया और उसके वापसी के लिए जीला प्रिसासन गंभीरता से लगा जुटा रहा उनके वापसी के प्रियास में जो आज सफाल हुआ एंपी न्यूज कर्ष्ट के लिए जाहिद हुसेन सिद्धिकी की खास रिपोर्ट इंडिया आने तक इंडिया आने तक इंडिया आने तक स्टार्टिक में तो बहुत कह रही था हम पाच बचे साइरन बज रहा है और उसकी आवाज से मेरी नीम खुली पर न्यूस इंडिया पर देखा तो बहुत अच्छा की अवार्ट शुरू हो गई है तब तो बहुत खबराहाट का महूल हो गया था स्टार्टिक में फिर सब बच्चे दौर दौर के जा रहे हैं समाने खंटा करने के लिए कि हमें उमेद नहीं थी कि एवाक्विशन पॉस आप किस देश की बाडर में तो यहां तक कैसे पहुंचिए रुमेंया की बॉर्डर क्रॉस करने के बाद हम एक शेल्टर के थे बॉर्डर में अब भी इंडियन बच्चों के लिए कि आप लगाया गया था वहां से पर इंडियन अमेजी नपास अरीच कराई ती दूकर एस यह दो मैं इसपर कि आया था चौन एक जा है कि आप लोगों को कहा था कि आप लोगों को पर जाने के निर्द कर県 था कुछ निर्दियस दिया था इंडियन गोर्मेंट ने दिया था बट उन्मीन के प्राइट टाइम नहीं था कि बच्चे बंड आप उलवां घृबिह अब लोग को कहा से साधन मिला की जगह तै कितना सफर के तफर रहा प्रोट किया करना पड़ा फादल चलना पड़ा सबसे पहले हमने बस करिए थी मैं टर्णोपल में रहती है उसके लिए हमने चर्णीमसी जाने के लिए बस करिए तो उसके आठ घंटे थे वहानी प्राइबिट बस थी इसके बाद में बहां से आपको आठ फिलो में पैदल चलना पड़ा था पॉड़र तक खौश लिए इसके पहले कहा उतर आप लोगे अर्पूर्ट के कौनसे इरपोर्ट से पर विए परसास एक जगारियों से किन-कन से बात हुई आपकी अभी प्रशासन अतिकारियों में वी कर्लेक्टर से इसे बात हुए है थी रहे हैं फुश्वाने घंटे गारे गुष कहना चाहेंगी कि अब भी थैक्फुल गवर्मेंटों को कि अदेले कि बहुत सही स्टैंड लेज़ा बचाती हूं कि हमारे जो इस्टन युक्रेयन में बच्चे पसबूए उनको निकालने के लिए और सोशिश का लिए